Hi guys welcome back to my channel Priyanka's corner so आज हम बना रहे हैं Mawa Matar Paneer. ये मेरा सेकंड रेसिपी होगा माइक्रोवेव सीरीज़ का। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया अभी जिंजर गार्लिक ऑनियन और ग्रीन चिलीज़ और सबका अच्छे से एक पेस्ट बना लेना है। और देखिए मेरे यहाँ पे सब Ingredients रेडी है। तो सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी ऑयल। मैंने यहाँ पे Refined oil का यूज़ किया है। Approx two to three tablespoon. हम लोग को माइक्रोवेव में कम ही ऑयल चाहिए होता है। और फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है जीरा। और जो पेस्ट हम लोग मैंने बनाया था वो पूरा डाल दिया है। और अभी हम लोग इसको माइक्रोवेव करेंगे तीन से चार मिनट के लिए। आप लोग बीच बीच में निकाल के एक बार चला लीजिएगा, नहीं तो मसाला जल सकता है। और देखिए मेरा चार मिनट हो चुका है। और मैंने इसमें ऐड कर दिया ऑनियन पीस और इसको अच्छा से चला लेना है। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Tomato paste. आप लोग चाहे तो टोमेटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। हल्दी, red chilli powder, धनिया, जीरा और garam masala. मैंने अभी सब मसाला को ऐड कर दिया, अब मैं इसको सबको मिला लूँगी अच्छे से। अब मैंने इसमें नमक स्वाद अनुसार दे दिया है। सब मसाला ये सबको मिलाने के बाद अभी मैंने इसको फिर से तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव में रख दिया है। आप लोग को नॉर्मल मोड में माइक्रोवेव में रखना है, जिस मोड में हम लोग खाना गर्म करते हैं। और फिर अभी मैंने इसमें ऐड कर दिया पानी। और फिर से हम लोग इसको एक मिनट या दो मिनट के लिए ढक के ओवन में रख देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें दे दिया है मावा या खोया, जो भी आप लोग बोले इसे, और ये आपको मिठाई दुकान में मिल जाएगा। फिर थोड़ा सा चीनी और पनीर। अभी फिर से हम लोग को इसको मिला देना है अच्छे से। और फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया धनिया, थोड़ा Kasturi methi क्रश करके। और मैंने इसको फिर से माइक्रोवेव में रख दिया था दो मिनट के लिए। अब देख ही रहे हैं हम लोग का Mawa Matar Paneer पूरा रेडी हो चुका है। और जाते जाते कमेंट सेक्शन में बताते रहिए आप लोग को रेसिपी कैसा लग रहा है।